नमस्कार दोस्तों, Deep Knowledge में आपका स्वागत है। आज हम लोग Stress के बारे में बात करेंगे। हम सबको Stress होता है अपनी लाइफ में किसी न किसी पॉइंट पे। हम सबको लगता है कि Stress जो है वो ख़राब चीज़ है, Stress की वजह से डायबिटीज़ होती है या फिर हार्ट डिजीज़ होती है। जी हाँ, सच है। लेकिन नई स्टडीज़ आई हैं जिससे ये प्रूफ होता है कि हम Stress के बारे में क्या सोचते हैं, इसकी वजह से हमारी बॉडी का रिएक्शन बदल जाता है Stress के लिए। मतलब अगर हम इस चीज़ में विश्वास करते हैं कि Stress हमारे लिए बुरा नहीं है, तो एक्चुअली हमारी बॉडी भी Stress को हमारे लिए ख़राब साबित नहीं होने देती। जी हाँ, हमें Stress को अपना दुश्मन नहीं बनाना है। एक स्टडीज़ हुई जिसमें कि लोगों से दो सवाल पूछे गए। उनसे पूछा गया पिछले साल आपको कितना ज़्यादा Stress हुआ। फिर दोबारा पूछा गया कि क्या आपको लगता है Stress आपके लिए नुकसानदायक है। जब इन लोगों को अगले पाँच साल तक ट्रेस किया गया, देखा गया, तो पाया गया कि जब भी Stress जिन लोगों की लाइफ में बहुत ज़्यादा था उनका तैंतालीस परसेंट चांस बढ़ जाता है डेथ का। लेकिन सिर्फ उन्हीं लोगों में जो लोग ये मानते हैं कि Stress उनके लिए ख़राब है। तो अगर हम लोग ये समझें कि Stress हमारे लिए ख़राब नहीं है, तो क्या हमारी बॉडी का रिस्पॉन्स भी बदल जाता है? जी हाँ, डेफिनेटली। जब हम स्ट्रेस्ड आउट होते हैं तो क्या होता है, हमारा दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़कता है, हमारी सांस बहुत ज़्यादा तेज़ तेज़ चलने लगती है और हमको पसीना आता है। और नॉर्मली हम लोग ये समझते हैं कि ये हमारे लिए ख़राब है, हमारे सामने जो भी प्रेशर है हम उसको ठीक से मीट नहीं कर रहे हैं। लेकिन अगर हम अपना नज़रिया बदल लेते हैं, अपनी सोच बदलते हैं कि जो भी हम फील कर रहे हैं या जैसे हमारी बॉडी रिएक्ट कर रही है, ये हमको एक चैलेंज के लिए तैयार कर रही है, तो इससे सब कुछ बदल जाता है। हार्वर्ड में एक स्टडी के दौरान लोगों को बताया गया कि अच्छी बात है अगर आपका दिल जो है वो तेज़ी से धड़क रहा है, क्योंकि आपकी बॉडी को एक चैलेंज के लिए तैयार कर रहा है। अच्छी बात है आपकी सांस तेज़ चल रही है क्योंकि आपके ब्रेन को अब ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगी। तो जिन लोगों ने अपने Stress रिस्पॉन्स को ज़्यादा बेनिफिशियल या फ़ायदेमंद समझा, मेंटली अपने आप को इस चीज़ के लिए तैयार किया, देखा गया कि जब भी वो किसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में गए, किसी चैलेंज पे गए, तो वो लोग कम एंग्शियस थे, उनको एंजाइटी नहीं हो रही थी, टेंशन नहीं हो रही थी और उन लोगों के अंदर ज़्यादा कॉन्फिडेंस पाया गया अपनी उस एक्टिविटी के दौरान, चाहे वो पब्लिक स्पीकिंग हो, चाहे वो कोई भी ऐसी चीज़ हो जिसके लिए वो नॉर्मली परेशान होते। लेकिन जब उन्होंने अपने आप को ये भरोसा दिलाया कि जो उनकी बॉडी में चेंजेस हो रहे हैं वो उनके बेटरमेंट के लिए हैं, तो उन्होंने पाया कि उनको कम Stress हुआ, कम एंजाइटी हुई और वो लोग ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे थे।
दोस्तों, जब हम लोग स्ट्रेस्ड होते हैं तो क्या होता है? जब हम लोग स्ट्रेस्ड होते हैं तो हमारा हार्ट बहुत तेज़ी से पंप करता है, लेकिन जो खून की नलियां हैं वो सिकुड़ जाती हैं। और ये तब होता है जब हमारे लिए हम ये मानते हैं कि Stress जो है वो नुकसानदायक है। लेकिन जिन लोगों को ये समझाया गया कि Stress उनके लिए अच्छा होता है, उनमें बॉडी के लेवल पे एक चेंज पाया गया। उनमें देखा गया कि उनका हार्ट अभी भी तेज़ी से धड़क रहा था Stress के टाइम पे, लेकिन जो उनकी ब्लड वेसल है, खून की नलियाँ, वो खुली हुई रहती हैं, वो सिकुड़ती नहीं हैं। इसका मतलब ये रिस्पॉन्स तब आता है जब हम लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं या हम लोग बहुत ज़्यादा करेजियस या साहसी फील कर रहे होते हैं, साहस के मोमेंट्स में। तो देखिए, जब आप ये मानते हैं कि Stress आपके लिए हार्मफुल नहीं है, तब आपके बॉडी का मैकेनिज्म पूरी तरह बदल जाता है। आप कैसे Stress को रिएक्ट करते हैं उससे डिटरमाइन होता है कि Stress आपके लिए नुकसानदायक है या फ़ायदेमंद है। इसलिए दोस्तों, हमको क्या करना है, हमको ये सोचना है कि Stress हमारे लिए नुकसानदायक नहीं है, क्योंकि अब तक हम लोग हमेशा इस चीज़ को मानते आए हैं कि Stress हमेशा नुकसान करता है। लेकिन जब हम इस बिलीफ को अपनाते हैं कि Stress हमारे लिए नुकसानदायक नहीं है, तब हमारी बॉडी का रिस्पॉन्स भी बदल जाता है Stress के लिए। हमारी बॉडी चैलेंज के लिए अलग तरीके से तैयार होती है। Stress के बारे में एक और रिस्पॉन्स हम देखेंगे। जब भी हम स्ट्रेस्ड आउट होते हैं, हमारी बॉडी में एक हार्मोन रिलीज होता है जिसका नाम है ऑक्सीटोसिन। ये हार्मोन तब रिलीज होता है जब हम किसी को गले लगाते हैं, हग करते हैं, या फिर हम सपोर्ट करते हैं किसी को, या फिर किसी से सपोर्ट लेते हैं। बेसिकली ये हार्मोन जब रिलीज होता है तो हम ज़्यादा एम्पैथेटिक फील करते हैं, हम दूसरों का दुख दर्द समझते हैं। ये हमको ज़्यादा मोटिवेट करता है हेल्प लेने के लिए और हेल्प देने के लिए। तो बेसिकली एक सोशल हार्मोन है ऑक्सीटोसिन, जो हमारी बॉडी में Stress के टाइम पे रिलीज होता है। लेकिन ऑक्सीटोसिन एक Stress हार्मोन है। जब ये रिलीज होता है तो एक तरह से ये हमको मोटिवेट कर रहा है कि हम हेल्प और सपोर्ट लें या फिर अपने इमोशंस किसी के साथ शेयर करें, बजाय कि उनको अपने अंदर रखने के। इसीलिए ऑक्सीटोसिन को बेनिफिशियल या फ़ायदेमंद माना गया है। साथ ही साथ ऑक्सीटोसिन का हार्ट पे भी अफेक्ट होता है। ये हार्मोन जब रिलीज होता है तो ये हार्ट को ताकत देता है, स्ट्रेंथ करता है, उसको प्रोटेक्ट करता है Stress के नेगेटिव रिस्पॉन्स से। एक स्टडी हुई दोस्तों जिसमें कि ये देखा गया एक हज़ार लोगों को ट्रैक करके कि अगर लोग ज़्यादा सोशल सपोर्ट लेते हैं या देते हैं या दूसरों की हेल्प करते हैं तो उनके अंदर Stress की वजह से जो डेथ का रिस्क है वो बहुत कम हो जाता है। तो एक तरह से नेचर ने, कुदरत ने हमारे अंदर एक ऑलरेडी मैकेनिज़्म बना दिया है, एक तरीका बना दिया है कि अगर हम स्ट्रेस्ड आउट होते हैं और हमारे अंदर ये हार्मोन रिलीज़ होता है, Stress हार्मोन, तो ये हमको ज़्यादा मोटिवेट करता है लोगों को शेयर करने के लिए, हेल्प करने के लिए या उनसे हेल्प मांगने के लिए। और जब हम ऐसा करते हैं तो ये हार्मोन ज़्यादा रिलीज़ होता है और ये हमारे हार्ट को Stress से और उसके खराब इफेक्ट से प्रोटेक्ट करता है। तो दोस्तों, आज हमने कुछ चीज़ें पढ़ी Stress के बारे में या जानी, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि अब हम लोग Stress को एक अलग तरीके से देखेंगे। हमारे लिए Stress बैड है, ख़राब है, इस धारणा को हमें तोड़ना है। सेकेंडली, जब आप दूसरों से हेल्प लेते हैं या उनकी हेल्प करते हैं, ज़्यादा सपोर्टिव होते हैं, आप देखेंगे कि Stress आपको नेगेटिव तरीके से, ख़राब तरीके से अफेक्ट नहीं कर पाएगा। I am sure दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स में हमें बताइए आपको कैसा लगा। Thank you so much.